CCA की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
भाजपा सरकार से बिल्कुल किसान दुखी है, क्योंकि तेरह महीने किसान दिल्ली के बॉर्डरों में बैठे हैं। वहाँ हमारे साढ़े सात सौ किसान शहादत भी दी है, उसके बावजूद भी बीजेपी सरकार ने किसान के हक में कुछ भी नहीं किया।
अच्छा सैनिक बनने के लिए कम से कम पाँच साल लगते हैं जी।
अच्छा।
चार साल में तो ट्रेंड नहीं होता हो पाता वो।
हम्म हम्म।
जो बालक दो घंटे पार्का में सड़कों पर जाया कर दे उनकी टाला होली जी।
ट्रेनिंग ही रुक गई उनकी पूरी।
हाँ उनकी ट्रेनिंग रुकी जी और वो बालक बन गए जी गुंडे।
हम्म हम्म
ठीक है अड़बाज कर रहे हैं जी सरकार ने यो काम कराया है जी।
हम्म। तो आपके लिए आपको उम्मीद है कि बीजेपी सरकार से आपको मतलब नौकरी मिलेगी, क्या लग रहा है?
नहीं, बीजेपी सरकार तो नहीं मिलेगी इसने तो।
वो वाला जो मुद्दा है टीकरी बॉर्डर का, वो आज भी मुद्दा है कि मतलब आप जो इतना बड़ा किसान आंदोलन।
हाँ हाँ किसानों का आज भी मुद्दा है जी, किसानों का, सरपंचों का, अच्छा जी ये जो आंगनबाड़ी हैं इनका जी सारे का मुद्दा है जी।
हम्म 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 हम्म
कर्मचारी भी जी मतलब दिक्कत में हो रहे थे जी, सारे मतलब हो रहे बीजेपी तो परेशान है जी।
हम्म
मर गए दस साल में तो जी, खेत में तो दाना हुआ नहीं, क्यों पानी चढ़े रहा, कोई ये फसल नहीं हुई।
हम्म हम्म हम्म।
दस साल के भीतर मान ले तीन बार फसल मरी हमारी। कोस है एमएलए एमपी ने कोस है नहीं संभाले।
तो आपको अभी भी मतलब नाराज़गी है कि यहाँ पर आपको तेरह महीने वहाँ बिठाया था या उसका गुस्सा कुछ शांत हुआ है?
सब बीजेपी तो, तो सख्त नफरत है जी।
परेशानी तो बड़ी है जी।
बढ़िया।
हाँ जी बढ़ी है जी, नोटबंदी भी बढ़ी है और जीएसटी में भी तो महंगाई बढ़ी है, इसके कारण लोग तंग तो है जी।
हम्म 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 हम्म
बिल्कुल नाराज़ है उनने, मतलब जब वहाँ ज़्यादा करी गलत कराया, हमारे हरियाणा की बेटियों के साथ घसीटी गई है वो, इतनी अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर वो मेडल ले रही थी, फिर भी उनको घसीटे गया।
हम्म हम्म हम्म।
उनका जो ब्रांड टिकनी थी ना वो करी है।
कैसे रहे हैं जी आपके अनुभव किसान होने के नाते इस सरकार में?
किसान होने के नाते जो बीजेपी ने किया किसान के साथ, इसे बड़ा प्रदर्शन किसी ने नहीं किया है।
हम्म।
सबसे बड़ा प्रदर्शन ये है जो वहाँ वो आंदोलन किया था वहाँ कोई साथ नहीं दिया। हम तो पूरा देश में ही देख रहे हैं किसान की नाराजगी, हरियाणा कोई देश की कोई वो बात नहीं है, मतलब हम तो हर, पूरा देश में ही देख रहे हैं, मतलब जो किसान है ना उसके साथ नहीं जुड़ेगा।
CCA में आपका स्वागत है। चुनावी सफ़र में, हरियाणा के चुनावी सफ़र में अब हम महम विधानसभा सीट पर हैं। ये रोहतक ज़िले में पड़ती है और महम के सम्मण गांव में है। इस गांव का किसान आंदोलन में भी एक बहुत बड़ा योगदान था। यहाँ के बहुत किसान जो हैं टीकरी बॉर्डर और यहीं से पास एक मदीना टोल है, वहाँ पर इनकी एक बहुत भारी वहाँ पर एक प्रेजेंस रहता था। इसी सीट पर फ़िलहाल जो यहाँ से उम्मीदवार हैं बलराज कुंडू जी, ये एक स्वतंत्र निर्दलीय उम्मीदवार हैं। इस बार भी वो चुनाव लड़ रहे हैं। बीजेपी के यहाँ उम्मीदवार दीपक हुड्डा हैं जो कि इंडिया की कबड्डी टीम के कैप्टन रह चुके हैं, और Congress से बलराम दांगी और एक और निर्दलीय उम्मीदवार है राधा कुंडू।
आइए <clears throat> यहाँ गांव वालों से बात करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं इस बार के मुद्दे क्या हैं, क्या वोट, किधर वोट देने की सोच रहे हैं। जो इतना बड़ा किसान आंदोलन हुआ था, महिला पहलवानों का भी जो आंदोलन था, क्या उनका अभी भी असर इस चुनाव में है या और भी बहुत सारे मुद्दे हैं? आइए बात करते हैं। <clears throat> आपसे शुरू करें जी। अच्छा जी, आ, आपका नाम सर?
नरेंद्र जी।
नरेंद्र जी, क्या करते हैं आप?
मैं तो सामाजिक के काम कर रहा हूँ जी।
सामाजिक काम करते हैं, मतलब आ, कोई समाज सेवी हैं आप।
हाँ। समाज सेवी मान लो। हाँ।
चलिए, तो फिर आपको यहाँ के मुद्दों की भी बहुत अच्छी समझ होगी। अब आप मुझे ये बताइए कि <clears throat> चुनाव आ रहा है, ये है ज़्यादातर यहाँ पर शायद किसान या किसान परिवार से ही लोग बैठे हैं, कैसे रहे हैं दस साल? क्योंकि यहाँ तो भाजपा की केंद्र में तो दस साल सरकार रही है, यहाँ हरियाणा में भी दस साल भाजपा की सरकार रही है। कैसे आप लोग के अनुभव रहे हैं?
भाजपा सरकार से बिल्कुल किसान दुखी है, क्योंकि तेरह महीने किसान दिल्ली के बॉर्डरों में बैठे हैं, वहाँ हमारे साढ़े सात सौ किसान शहादत भी दी है, उसके बावजूद भी बीजेपी सरकार ने किसान के हक में कुछ भी नहीं किया। किसान बिल्कुल बीजेपी से बिल्कुल तंग है।
एक चीज़ बताओ, ये अभी जो जजपा अलग हुई भाजपा से किसान आंदोलन के दौरान, कि जितना हम भी हरियाणा घूमे तो एक चीज़ तो स्पष्ट ही है लगभग कि जजपा को भी बहुत नुकसान हुआ है इसकी वजह से कि वो भाजपा से अलग नहीं हुए थे किसान आंदोलन के दौरान। लेकिन अभी दुष्यंत चौटाला जी कह रहे हैं कि भाई मेरी वजह से चौदह फसलों पर एमएसपी मिली है हरियाणा में, ऐसा कुछ आप लोग भी उसका अनुभव कर पा रहे हैं?
वो फसल है ही नहीं जी, मतलब ज़्यादा बूती नहीं जिस पर वो फसल का कह रहे वो भी तब पता चला इनको बिकने के बावजूद बिकेगी कि ना बिकेगी।
जो अच्छा,
वो तो उस में से जबान से कहो ना दे दिया हमें, उसका कोई वो नहीं है
हम्म हम्म अच्छा, उस तरह से मंडी में कोई मिल नहीं रहा है आपको।
ना, कुछ नहीं मिल रहा अब तक।
ठीक है, तो <clears throat> इस बार आप लोग, क्योंकि पिछली बार यहाँ से एक निर्दलीय उम्मीदवार जीते थे, आ, इस बार क्या सोच रहे हैं? क्योंकि आप कह रहे हैं बीजेपी से तो आप परेशान हैं, और पिछली बार भी बीजेपी के उम्मीदवार जो है ठीक ठाक तीसरे नंबर पर थे, लेकिन दूसरे जो आए थे कांग्रेस के उससे सिर्फ एक हज़ार वोट ही कम थे उनके। तो इस बार आप कहाँ सोच रहे हैं वोट करने के?
इबकार हम कांग्रेस की सोच रहे हैं। हमारे जो राहुल गांधी जो कांग्रेस के नेता हैं, वो भी किसानों के बारह प्रतिमंडल से जिसने बीजेपी मिलने से मना कर दिया था, दफ्तर में नहीं जाने दिया, लेकिन उसने कहा कि हम दफ्तर में नहीं जाने दोगे तो हम रोड पर जाके मैं मिल लूँगा इनसे।
हम्म हम्म हम्म
तब सरकार ने परमिशन दी थी और वो इस बात की गारंटी देता कि मैं एमएसपी पर ही फसल खरीदेंगे किसान की, कर्जा है उसको माफ़ करेंगे, बिजली है उसको तीन सौ यूनिट फ्री करेंगे, मतलब वो किसान के हक में बोल रहा है, इसलिए हम चाह रहे हैं कि बार कांग्रेस की सरकार बने।
हम्म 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 तो आप कांग्रेस की सरकार चाह रहे हैं, और इस बार, पिछली बार कहाँ वोट किया था?
पिछली बार भी हमें तो कांग्रेस की किया था वोट।
आपने कांग्रेस को ही किया।
हाँ, हमने कांग्रेस का ही वोट किया था।
<clears throat> जी नमस्कार जी, क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम धर्मवीर उर्फ लीलू फौजी।
धर्मवीर जी, <clears throat> क्या आप क्या करते हैं?
मैं रिटायर्ड फौजी हूँ जी, दुकान कर रखी है पेस्टिसाइड सीड की।
अच्छा, आपने दुकान भी करी हुई है पेस्टिसाइड की और साथ में आप रिटायर्ड फौजी हैं। चलिए, पहला सवाल तो मेरा यही है, आप रिटायर्ड फौजी हैं और फ़ौज में एक बहुत बड़ा एक तब्दीली आई है और कुछ नया एक योजना आ गई है फ़ौज में जिसको अग्निवीर कहते हैं, उसके बारे में आपका क्या कहना है? क्योंकि आप फ़ौज में रहे हैं, आपका अपना एक अनुभव है, तो कितना सही ये फ़ौज के लिए कितना सही है?
ये फौज के लिए बहुत खतरनाक चीज़ है ये।
हम्म।
जो नए बच्चे जाते हैं वो ये सोचते हैं चार साल के लिए, न तो वो ढंग से काम करते हैं वहाँ पर, और न उनको कैंटीन की सुविधा, न उनकी पेंशन है, तो वो तो कहीं के भी नहीं रहे, वो शादी लायक भी नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये अगर मान ले चार साल में घर भेज देंगे तो लड़की वाला सोचता है ये तो रिटायर हो गया आ गया।
हम्म। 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 ये बताइए, जैसे आप चार साल आप कह रहे हैं, इसके साथ एक तो ये रोज़गार की समस्या तो है ही, उसके साथ साथ और जो सुविधाएं पहले मिलती थी वो भी आप कह रहे हैं बंद हो रही हैं। उसके साथ साथ मैं ये भी पूछ रहा हूँ कि क्या चार साल अपने आप में काफ़ी अनुभव होता है फ़ौज में रहने के लिए कि भाई चार साल में ही निकल गए, या आपको लगता है एक अच्छा सैनिक बनने के लिए थोड़ा और अनुभव की ज़रूरत होती है?
अच्छा सैनिक बनने के लिए कम से कम पाँच साल लगते हैं जी।
अच्छा।
चार साल में तो ट्रेंड नहीं होता हो पाता वो।
हम्म, हम्म। तो ट्रेनिंग ही आपके हिसाब से पूरी नहीं है चार साल।
हाँ, डेढ़ साल तो ट्रेनिंग है, तो बाकी क्या करेगा फिर यूनिट में आएगा, यूनिट में आने के बाद में भी कुछ सिखाते हैं, वहाँ भी ट्रेनिंग चलती है।
हम्म।
पाँच साल में जाके ट्रेंड होता है एक सिपाही।
लेकिन ये तो सरकार जो है कहीं ना कहीं बार बार सैनिकों के नाम पर, उनकी शहादत पर हर बार वोट मांगती है, तो क्या ये इनके झूठे दावे हैं सारे?
ये झूठे दावे हैं जी।
हम्म।
एक अनट्रेड आदमी को भेज देंगे तो वो खुद भी मरेगा और वो साथ वाला भी मरेगा।
हम्म। आर्मी भी कमज़ोर होगी फिर।
हाँ, आर्मी भी कमज़ोर।
तो चलिए ये बताइए फिर आपका क्या इस बार, पिछली बार कहाँ वोट किया था? नाराज़गी तो आपकी साफ नजर लग रही है।
पिछली बार निर्दलीय विधायक बलराज कुंडू को, इस बार भी बलराज कुंडू को।
ठीक है, और इस बार बलराज कुंडू को। तो यहाँ थोड़ा बटा हुआ मामला है। हम्म। आप वैसे अ, एक जो सवाल उठता है कि भाई निर्दलीय उम्मीदवार शायद भाजपा के साथ भी जा सकते हैं अगर पूर्ण बहुमत की सरकार ना बने, क्या आपको वो डर है कुंडू जी को लेकर?
कोई डर नहीं है, कोई डर नहीं है, यकीन है जी।
आपको यकीन है वो नहीं जाएंगे?
अगर भाजपा के साथ जाता तो पिछली बार समर्थन दिया था, छः महीने के बाद में समर्थन वापस ले लिया।
अच्छा, अच्छा। तो किसान आंदोलन के दौरान उन्होंने समर्थन
और हमें किसान आंदोलन के दौरान वहाँ ज़मींदारों के लिए खाने का बंदोबस्त किया, जो किसान शहीद हुए उनको दो दो लाख रुपए की सहायता दी। बाकी और भी तो यहाँ से थे election लड़ने वाले, किसी ने न तो खाने की मदद करी, न जो किसान शहीद हुए उनको सहायता दी।
हम्म, ठीक ठीक है। जी आप बताएं, आपका नाम बताऊँ?
कृष्ण जी।
कृष्ण जी, ठीक है।
हाँ।
तो कृष्ण जी ये बताइए कि चुनाव आ रहा है, अभी क्या किसान है, ज़मींदारा है आप?
किसान जी।
किसान हैं।
हाँ जी।
तो मुझे ये बताइए कि आप भी लगभग इतने ही नाराज़ हैं या आप खुश हैं इस सरकार से?
नाराज़ हाँ जी।
नाराज़ हैं। इन्हीं की बातों जो भी बता रहे थे।
ना अपनी न्यारी है जी।
हाँ जी।
जो बालक ना कपड़े काढ़िया करते जी तड़के, एक भी बालक नहीं करता जी।
हम्म।
haryana भीतर बैठ दिया जमा सारा जी।
हम्म।
इस सरकार ने एक भी बालक रोड पर नहीं हंडदा, ना परका में हंडदा।
हम्म। हम्म।
वैसे लेना नहीं काढ़े लतड़े नहीं काट दे कौन जी।
हम्म।
सबसे करड़ा काम तो कर दिया जी यो।
हम्म।
जो बालक दो घंटे परका में सड़का पर जाया कर दे उनकी टाला होली जी।
ट्रेनिंग ही रुक गई उनकी पूरी।
हाँ उनकी ट्रेनिंग रुकी जी और वो बालक बन गए जी गुंडे।
हम्म। हम्म।
ठीक है अड़बाज कर रहे हैं जी सरकार ने यो काम कराया है जी।
हम्म। जी तो वोट कहाँ आप सोच रहे हैं फिर?
वोट करूँगा जी कुंडू की पलड़े गड़े कुंडू की गिरी थी।
आप कुंडू जी को ही करेंगे, ठीक है।
हाँ कुंडू की जी।
पिछली बार कहाँ किए थे? कुंडू को ही किया था, ठीक है। आपका नाम क्या हुआ जी?
संदीप।
क्या करते हो संदीप?
खेती।
खेती करते हैं। जी बताइए, कितनी ज़मीन है हमारे पास?
ज़मीन ढाई एकड़।
ढाई एकड़ है। कितनी मुश्किल रहती है ढाई एकड़ ज़मीन के साथ एक ज़मींदार को?
मुश्किल है जी, बिल्कुल मुश्किल है।
हम्म। हम्म।
किसान ने क्या चाहिए? किसान ने तो तीन ही चीज़ चाहिए, भाव, पानी और बिजली।
हम्म। हम्म। हम्म।
तीनों चीज़ मिल नहीं रही, करें क्या?
हम्म। भाव नहीं मिल रहा, बिजली नहीं मिल रही, पानी नहीं मिल रहा। कभी बीजेपी को वोट किया था?
नहीं, कभी भी नहीं।
कभी भी नहीं किया पहले? अच्छा, और इस बार
अभी कुछ डिसाइड नहीं।
कुछ डिसाइड नहीं। पिछली बार कहाँ किया था?
पिछली बार बलराज कुंडू को।
अच्छा, तो इस बार कांग्रेस या कुंडू या किसी और निर्दलीय, अच्छा इन्हीं दोनों में से कोई है।
हाँ, बस इन्हीं दोनों में से। हाँ।
ठीक है, चलिए आप लोग से भी बात करते हैं। आप बताइए, नौजवान हैं आप, आ, अब कुछ नौजवानों से भी बात करते हैं, यहाँ पीछे कई सारे बैठे हुए हैं। आपका नाम क्या हुआ?
निक्कू भाई साहब, निक्कू।
हाँ, निकू। निकू, क्या करते हो अभी?
बीए फाइनल की है भाई साहब।
बीए फाइनल करी है, अभी नौकरी ढूंढ रहे हो, क्या कर रहे हो?
नौकरी ढूंढ रहे हैं।
हम्म। क्या क्या करना चाह रहे हो?
सरकारी नौकरी मिल जाए भाई साहब, और तो क्या है।
सरकारी नौकरियां ये बताओ, जो हम haryana घूमे हैं, लोग कह रहे हैं अभी पिछले छः महीनों में ग्रुप डी वगैरह की खुली हैं थोड़ी, और कितनी खुली हैं पिछले दस सालों में, या कितने लोगों का आपके गांव में नौकरियां लगी है सरकारी?
हाँ जी। बहुत ही कम को मिली है नौकरियाँ।
हम्म।
बस सारे पाँच सौ बालक भी नहीं लगे होंगे पिछले दस साल में।
कितने
पाँच सौ बालक भी नहीं लगे होंगे पिछले दस साल में।
गांव में?
हाँ जी।
पाँच सौ बालक।
पाँच छः या पाँच सौ?
पाँच छः लागे होंगे जी।
अच्छा पाँच या छः हाँ क्योंकि पाँच सौ तो काफ़ी अच्छी संख्या है। फिर क्यों नाराज़ हो रहे हो आप इतना? हाँ। अच्छा तो आपकी उम्र क्या हो गई?
बाईस साल हो गए जी।
बाईस साल हो गई। तो पहली बार विधानसभा में वोट करोगे हैं? लोकसभा में कहाँ करी थी?
दीपेंद्र को करी थी कांग्रेस को।
कांग्रेस को करी थी। और इस बार?
अभी कांग्रेस को ही।
कांग्रेस को ही कर रहे हो। क्यों कांग्रेस को कर रहे हो?
बलराम
क्या उम्मीद है? आप नौजवान हैं क्या उम्मीद है कांग्रेस से?
वो तो उम्मीद यही है भाई सब सब कुछ मिल जाएगा जो भी चाहिए है नौकरी मिल जाती है।
हम्म हम्म।
अपना किसानों खातर थोड़ा बहुत बढ़िया काम करेंगे।
सरकारी नौकरी का आपको उम्मीद है और किसानों के लिए उम्मीद है कुछ करेंगे।
हाँ जी।
ठीक है। आ, थोड़ा पहले नौजवानों से बात करते हुए फिर इधर आते हैं। हाँ हाँ। हाँ जी। क्या नाम है जी?
टिंकू है जी।
हाँ?
टिंकू।
टिंकू। क्या करते हो Tinku?
BA second year.
BA second year. ठीक है क्या उम्र हो गई?
इक्कीस साल जी।
इक्कीस साल। लोकसभा में कहाँ वोट किया?
फ़िलहाल तो सर घर क्या है पर डिपेंड है बताइए तो।
हाँ?
घर वाले डिपेंड है अभी तो।
लोकसभा में कहाँ किया था?
पिछली बार।
हाँ जी अभी जो निकले हैं चुनाव।
कांग्रेस के जी हैं।
कांग्रेस की करी थी।
हाँ जी।
क्यों कांग्रेस को करी थी? मोदी जी को क्यों नहीं करी?
सर ये तो दस साल हो गए सबने दिखने लाग रहा है सर इतने आंदोलन करवा दिए। कभी कांग्रेस सरकार में ना तो आंदोलन हुए थे।
हम्म।
अग्निवीर चला दी भर्ती तैयारी करा थे जीवन जमाओ डाल कर दिया सर इनने।
आर्मी में जाना चाहते थे आप?
फ़िज़िकल भी हुआ था जी।
अच्छा ओ अच्छा पेपर तो फिर अगले साल फिर करते अगर अग्निवीर नहीं आता।
हाँ पेपर में रह गए थे। फिर वो है हौसला टूट जाए सर इतने चार साल क्यों कर दी इनने।
अग्निवीर के बाद मतलब हौसला टूट गया।
हाँ।
हम्म तो आपको उम्मीद है कांग्रेस अग्निवीर हटा देगी?
ये तो सर उम्मीद है जब भी तो लाग रहे हैं सर।
हम्म उम्मीद बड़ी लगी है।
यह भी है।
ठीक है आओ बैठो। और कोई नौजवान यहाँ बैठे हैं? हाँ जी क्या नाम है?
विजय जी विजय।
विजय क्या करते हो?
मैं B final year sir.
BA final year में। क्या उम्र हो गई?
बीस साल।
बीस साल। कितने लोगों की नौकरी लग रही है गांव में? सरकारी नौकरी कितनों की लगी है पाँच दस सालों में यहाँ?
पाँच दस सालों में लगी होगी जी दस बीस की तो लगी होगी देखो इतनी तो लगी होगी।
हम्म हम्म तो आपके लिए आपको उम्मीद है कि बीजेपी सरकार से आपको मतलब नौकरी मिलेगी? क्या लग रहा है?
नहीं बीजेपी सरकार तो नहीं मिलेगी जी इसने तो।
तो आप तो कह रहे हैं गांव में दस बीस की लग गई।
अभी दस दस साल में क्या लगी जी दस बीस की बस उसमें क्या हुआ
तो साल की एक दो मतलब आप। हम्म अच्छा आपकी तो उतनी उम्र हुई नहीं है मतलब आप तो तब इतने थे नहीं बट आपसे जो बड़े हैं गांव में क्या बताते हैं पहले क्या ज़्यादा सरकारी नौकरियां खुलती थी?
पहले ज़्यादा थी हमने तो देखा नहीं सर देख जो सीनियर हमें बताओ हैं हमने तो देखा नहीं।
वैकेंसी ज़्यादा खुल हम्म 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 तो अच्छा पहले कहाँ वोट किया था?
पहले दीपेंद्र हुड्डा किया था सर कांग्रेस को लोकसभा में।
और इस बार भी वहीं कांग्रेस में जा रहे हो या कुंडू जी को कर रहे हो?
कांग्रेस में कांग्रेस में सर।
अच्छा अच्छा ये बताइए आप में से कोई यहाँ पर किसान आंदोलन में जिन्होंने गए हों टीकरी बॉर्डर या टोल पर जिन्होंने हिस्सा लिया हो किसान ऑर्डर? हाँ जी।
सभी गए थे, सभी गए थे, सारे थे। आपका नाम क्या हुआ साहब?
श्री भगवान जी।
बैठे रहो, बैठे रहो, कोई नहीं। हाँ जी, क्या नाम हुआ?
पहले तो जी आपका CCA आपको चैनल नमस्कार जी।
बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ जी, नमस्कार जी, बताइए आपका नाम क्या हुआ?
हाँ जी। श्री भगवान जी।
हाँ जी, श्री भगवान।
श्री हाँ जी।
चलिए, श्री भगवान जी करते क्या हैं आप?
खेती करा जी।
खेती करते हैं।
हाँ जी।
तो आप किसान आंदोलन में भी रहे थे तेरह महीने। आप टीकरी बॉर्डर जाते थे, टोल जाते थे यहाँ?
टिकरी बॉर्डर जी।
टीकरी बॉर्डर, ठीक है। कितनी बार गए थे?
मैं जी एक बार गया था मैं तो।
एक बार गए थे।
हाँ।
तो ये बताओ फिर, वो वाला जो मुद्दा है टीकरी बॉर्डर का, वो आज भी मुद्दा है कि मतलब आप जो इतना बड़ा किसान आंदोलन?
हाँ हाँ किसानों का आज भी मुद्दा है जी।
हम्म
किसानों का, सरपंचों का।
हम्म
अच्छा जी, ये जो आंगनबाड़ी हैं इनका जी सारे का मुद्दा है जी।
हम्म हम्म हम्म
कर्मचारी भी जी मतलब दिक्कत में हो रहे थे जी।
हम्म
सारे मतलब हो रहे बीजेपी तो परेशान है जी।
हम्म।
हम तो जी कांग्रेस आ रही है और बीजेपी जा रही है।
अच्छा, पिछली बार कहाँ वोट किया था?
पिछली बार जी कांग्रेस में कराया था जी और अभी भी कांग्रेस में खुला समर्थन है जी।
हम्म। अच्छा, आप कांग्रेस के साथ ही जाएंगे।
जमा कांग्रेस के साथ हैं जी।
जो या निर्दलीय है वो कुंडू जी, उनका काम कैसा है?
उसको तो जी मैं तो वोट कर नहीं रहा जी।
हम्म।
मैं तो इसको कांग्रेस का सपोर्ट कर रहा हूँ जी।
कांग्रेस को सपोर्ट कर रहे हैं। चलिए, नमस्कार जी, राम राम जी। क्या नाम हुआ?
मनवीर जी।
क्या करते हैं मनवीर जी? किसान हैं आप?
हाँ किसान है जी।
किसान है। क्या कैसे रहे हैं दस साल इस सरकार के किसानों के लिए?
दस साल में तो मरे गए जी, मर गए दस साल में तो जी।
हम्म हम्म हम्म
खेत में तो दाना हुआ नहीं, क्यों पानी चढ़ रहा, कोई फसल नहीं हुई।
हम्म
दस साल के भीतर मान ले तीन बार फसल मरी हमारी। को सा M L A M P ने को सा नहीं संभाले।
हम्म
जो राज्यसभा का सांसद है उसने हमारा थोड़ा बहुत पानी काटने का समाधान, स्थायी समाधान करा हमारे लिए तो वो अच्छा है सारे देखी।
हम्म हम्म हम्म। कौन है राज्यसभा के एमपी यहाँ से?
रामचंद्र जांगड़ा उसने हमारा काम करा है नहीं है, को साहब नहीं लिखाए, सारे तो चक्री काट ली, इन हमारा को साहब हला नहीं करा।
ठीक है। हम्म। ये दिक्कत रही है इधर यहाँ हाँ। किसानों की।
गेहूँ भी नहीं हुए, ना धान ना बाड़ी, कुछ भी नहीं हुआ।
हम्म
ये पानी लकड़न का समाधान होया पिछले साल, किमें दबी थी किमें इबका दाब की पूरा करे।
हम्म।
ईब जुगर दाने होने का है, नहीं तो कंगाल भर गए थे। किमें बीजेपी ने ऊपर तो वो कर दिया था हमारा गल तो क्यों किसाना का वो कर दिया। दाना खेत में है नहीं, उड़े रोड पर पड़े रहे, दो चार बार गए हूँ वहाँ भी।
आप गए थे वहाँ दो चार बार टीकरी बॉर्डर गए थे।
हाँ दो चार बार गए टीकरी बॉर्डर गए।
तो यहाँ इधर भी गांव में बारियाँ लगती थी, मतलब कुछ लोग जाते थे फिर आते थे, इस तरह से होता था?
नो जी कोई जिसका जी करा था उड़े डेगर जाता, मन नहीं मानना था वो नहीं गा।
जाते थे। हम्म हम्म। तो आपको अभी भी मतलब नाराज़गी है कि यहाँ पर आपको तेरह महीने वहाँ बिठाया था या उसका गुस्सा कुछ शांत हुआ है?
सब बीजेपी तो, तो सख्त नफरत है जी।
अच्छा, पिछली बार कहाँ?
हाँ हूँ हमारा जी करेगा जड़ा घेरांगे जी।
हम्म
पिछले उसको बलराज कुंडू को घेरा हाँ ना जी देवानी उसके पास भी गए, वो भी मुंह फेरा था टेम पर जी, महाराज जी करेगा उसका घेरा को साहब बिक नहीं रहे।
अच्छा, आप कुंडू जी को देंगे, ठीक। नहीं। हम्म। अच्छा। हम्म। तो किधर वोट करेंगे आप?
ठीक है, और बतेरे हैं जी, अच्छा लगा उसने चुन लेंगे, कोई बीजेपी और कुंडू को जरूरी को ना।
हम्म। अच्छा, तो आप कह रहे हो बीजेपी या कुंडू के अलावा अभी सोचा नहीं है।
हाँ कोई नहीं सोचा नहीं है जी हमने।
ये भी चलो बढ़िया है, थोड़ा सा लटका के रखना चाहिए उम्मीदवारों को, थोड़ी और मेहनत करते हैं फिर। आपका नाम क्या हुआ जी?
दीपक जी।
दीपक जी, क्या करते हैं आप?
खेती बाड़ी जी। हाँ जी।
खेती बाड़ी करते हैं। आपकी भी यही शिकायतें हैं जो बाकियों की है या?
ना जी बेरा कोनी।
अच्छा, आपको मेरा कोई नहीं। अच्छा, आप बताइए जो नौजवान, अच्छा हाँ जी, आइए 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 आइए, पहले आपसे बात करते हैं। हाँ जी, क्या नाम हुआ जी आपका?
रमेश कुमार है जी।
रमेश जी, क्या करते हैं आप?
मैं दुकान करता हूँ।
दुकान करते हैं। ये किस चीज़ की है? परचून की है?
अपनी परचून की है जी।
परचून की गांव में ही चलती है।
हाँ जी, गाँव में।
अच्छा, तो ये बताइए, आपका जैसे एक परचून की दुकान है, आपका अपना एक व्यापार है छोटा सा, आपके लिए पिछले दस साल इस सरकार में कैसे रहे हैं?
हाँ जी। सरकार सरकार तो कुछ नहीं थी जी पिछले दसों के दसों साल लोगों के बर्बादी के गए जी।
हम्म। क्या महंगाई से भी दिक्कत हुई है क्या?
हाँ जी, महंगाई से दिक्कत हुई है जी। मान लो किसान का काम नहीं हुआ जी, कर्मचारी भी रोंदे हंडे रोडा पर गए, सब कुछ परेशान हो रहा था जी।
हम्म। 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 हम्म।
भर्तियों को अग्निवीर बना दिया जी, भर्ती होनी थी फौज में, खासकर जमींदार बालक तो फौज में ही जाया करते जी।
हम्म। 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 हम्म।
वह चार साल की कर दी।
हम्म।
लोगों के बच्चे के टोल के टोल रेस मारा करते सुबह शाम, ये कोई रोड़ा पर नहीं मिलेगा आपने।
हम्म। हम्म।
तो इतनी मेहनत कर करते जी बच्चे, सब कुछ छोड़ के।
हम्म। तो किधर आप अ, पिछली बार कहाँ वोट किए थे?
बलराज कुंडू को जी।
बलराज कुंडू को किए थे, जो स्वतंत्र उम्मीदवार वो निर्दलीय हैं यहाँ से।
हाँ हाँ जी।
इस बार क्या सोच रहे हैं?
इसकी की बार भी जी बलराज कुंडू की देंगे।
देंगे उधर ही।
हाँ जी, उसके काम बहुत अच्छे हैं जी समाज के लिए जी।
अच्छा, बीजेपी आपने बीजेपी को कभी वोट किया था पहले, मतलब पिछले से पिछले जो किया ही नहीं है कभी आपको, मतलब उम्मीद थी नहीं उनसे?
नहीं जी, बीजेपी को नहीं किया जी, किया ही नहीं। नहीं जी, उम्मीद तो थी फिर, लेकिन वोट नहीं किया फिर भी।
हाँ। अच्छा, उम्मीद थी, वोट नहीं किया, इसलिए तो काम नहीं कर रहे आप।
हाँ जी। हाँ जी।
हाँ।
तो
अच्छा चलिए, ये बताइए, आपकी जो दुकान है, पिछले सालों में इनकी कई सारी नीतियाँ आई हैं, जैसे नीतियाँ तो नहीं मतलब फैसले लिए थे, नोटबंदी और जीएसटी भी लगाई, इन चीज़ों से आपका कितना मतलब क्या आपकी आपके व्यापार पर कितना फ़र्क पड़ा है इसका?
परेशानी तो बड़ी है जी।
बढ़िया।
हाँ जी, बड़ी है जी, नोटबंदी भी बड़ी है और जीएसटी में भी तो महंगाई बढ़ी है, इसके कारण लोग तंग तो है जी।
हम्म। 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 तो बिक्री कम हुई है फिर दुकान?
हाँ जी, बिक्री का तो अंतर आवा है जी।
हम्म।
हम्म। और बच्चे कितने हैं आपके?
बच्चे दो हैं जी।
कितनी उम्र है?
बच्चों की जी?
हाँ जी।
बच्चों की एक की चौबीस साल है जी, एक की बाईस साल।
तो क्या उनकी नौकरियां लगी हैं कहीं?
हाँ जी, एक की लगी है जी।
सरकारी?
हाँ जी।
कहाँ पे?
उसकी एयरफोर्स में है जी।
एयरफोर्स में लगी है?
टेक्निकल में जी।
अच्छा अच्छा अच्छा, टेक्निकल उसमें।
हाँ जी। हाँ जी।
ठीक है। ये कब लगी?
ये पाँच साल पहले जी।
पाँच साल पहले लगी।
हाँ जी।
तो एक तो नौकरी लग गई घर वाले की आपकी सरकारी, अब तो खुश होना चाहिए आपको।
तो सरकारी सरकार की वजह तो थोड़ी हुई जी, बच्चे की मेहनत तो हुई है जी।
हम्म। बच्चे की मेहनत से हुई है, क्योंकि बीजेपी हाँ तो सैनी और खट्टर की जो सरकार है, पहले अब सैनी जी की है, पहले खट्टर सर की थी, ये तो कहते हैं कि भाई हमारे यहाँ पर सरकारी नौकरियाँ जिसकी भी लगती है बिना घूस दिए लग जाती हैं, ऐसे हो जाती हैं।
हाँ जी, चाहे कौन सी भी सरकार होती, जो मेहनती बच्चा है उसकी तो होगी जी।
खैर आपकी तो एयरफोर्स में लगी है कि राज्य सरकार में नहीं, पर ऐसा है क्या ये जो बाकी लोग बताएं, जो ऐसा क्या आप लोग के भी अनुभव है कि ये जो कहते हैं कि भाई बिना घूस दिए हमारे यहाँ पर सरकारी नौकरी लग जाती है, कुछ ऊपर नीचे का नहीं लगता, ऐसा है कुछ?
ऐसा है इसलिए है जी, जो बढ़िया पोस्ट है ना वो डी ग्रुप वाले के लिए तो एक गांव से एक दो बच्चा ले लिया, जो अच्छी पोस्टों पर वो सब haryana से बाहर के हैं तो वो बोलेंगे।
हम्म। हम्म। ये ये शिकायत हाँ।
एस डी ओ लगे जी बिजली विभाग में सेट,
एस डी ओ भी
हम्म।
जिसमें से अठावन बाहर के हैं haryana से बाहर, तो हम क्या करेंगे इसी सरकार का।
ये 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 हमारे दर्शकों ने पहले भी कई बार सुना होगा कि इस पूरे haryana आंदोलन में कि एक बहुत नाराज़गी है कि सिर्फ ग्रुप डी की नौकरियां खुली हैं और उसके अलावा जो लगी भी हैं कुछ एसडीओ वगैरह की, उसमें ज़्यादातर बाहर के लोगों की भर्तियां हुई हैं, ना कि haryana की। इसकी काफ़ी नाराज़गी है। चलो नौजवानों, एक चीज़ बताओ मुझे, आप लोग यहाँ पर किसान आंदोलन के अलावा भी एक बहुत बड़ा आंदोलन हुआ था जहाँ पर किसान haryana की आ, कुछ बहुत ही मशहूर खिलाड़ी जो देश के लिए मेडल भी जीत कर लाई थी, विनेश फोगाट और साक्षी मलिक, उन्होंने इल्ज़ाम लगाए थे कि जो बृजभूषण सिंह जो रेसलिंग फेडरेशन के जो प्रेसिडेंट थे, उन्होंने उनके साथ यौन शोषण किया, लेकिन सरकार का रवैया थोड़ा सा थोड़ा सा नहीं काफ़ी मतलब निराशाजनक ही रहा उसके प्रति। उसका आप लोगों में कितनी बातचीत होती है उस चीज़ को लेकर, क्या उसकी भी एक नाराज़गी है? हाँ जी, हाँ।
सिद्ध हो लिया जी वो, कोर्ट ने उसमें सिद्ध कर दिया वो, ये बिल्कुल सच्चाई थी, उसने यौन शोषण वाला सच्चाई है, क्यों कोर्ट ने उनको ऊपर मुकदमा दायर कर दिया।
नहीं नहीं, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, मतलब अ, सच्चाई बिल्कुल होगी। मैं दूसरी चीज़ पूछ रहा हूँ कि इसमें जो वो जंतर मंतर पर बैठी, सरकार कहीं ना कहीं उनकी बात सुन नहीं रही थी, बल्कि धक्का वक्का भी, मतलब पुलिस ने उनको धक्का भी दिया, खींचा, ये सब किया, काफ़ी बदसलूकी करी उनके साथ। मैं पूछ रहा हूँ यहाँ पर haryana में उस चीज़ को लेकर क्या नाराज़गी है लोग?
हाँ बिल्कुल नाराज़गी है जी, बिल्कुल बिल्कुल नाराज़ है उनने, मतलब
बिल्कुल नाराज़गी है जी एक
हम्म।
वहाँ ज़्यादती करी, गलत कराया, हमारे haryana की बेटियों के साथ घसीटी गई है वो, इतनी अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर वो मेडल ले रही थी, फिर भी उनको घसीटे गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनका जो बिरान टिकनी थी ना वो करी है उनको, मतलब उनके जो सोया करते गद्दे थे वो भी भिगो दिए थे पानी से, उनको सोने भी नहीं मतलब नहीं दिया, वहाँ रेस्ट भी नहीं करने दिया उनको।
हम्म। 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 हम्म।
अभी
सारा हरियाणा में बिल्कुल नाराज़गी है, उससे बहुत ज़्यादा नाराज़गी है, बहुत ज़्यादा नाराज़गी है बिल्कुल।
उसकी नाराज़गी आज भी है। किसान आंदोलन जितनी नाराज़गी है।
किसान आंदोलन ये बेटियां का हो गया, सरपंचों को लठ मारा, आंगनबाड़ी वर्करों को लठ मारा, मतलब सभी मतलब हर वर्ग तंग कर दिया न, कैसे ऐसा कोई नहीं छोड़ा जो वर्ग
हम्म।
एक ये फैमिली आईडी, फैमिली आईडी।
से तंग ना हो। फैमिली आईडी से है, एक दिन आज उसकी एक लाख इनकम है, अगले दिन पाँच लाख पाओ है, नुगा ऑटोमेटिक हो जाए है।
हम्म।
वो भी एक गरीब आदमी का कार्ड बन जाता, वो इस तरह ऑटोमेटिक कटने लग रहे हैं, इससे भी तंग है पब्लिक बिल्कुल।
हम्म। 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 जी, आप कुछ कह रहे थे? क्या करते हैं आप?
खेती, खेती करते हैं।
हाँ, खेती करते हैं। ठीक है जी। कैसे रहे हैं जी आपके अनुभव किसान होने के नाते इस सरकार में?
किसान होने के नाते जो बीजेपी ने किया किसान के साथ, इसे बड़ा प्रदर्शन किसी ने नहीं किया है।
हम्म।
सबसे बड़ा प्रदर्शन ये है जो वहाँ वो आंदोलन किया था वहाँ कोई साथ नहीं दिया, किसानों को लठ मारे गए, पीछे हटाए गए, और इससे बड़ा अब, अब क्यों होगा।
हम्म। हम्म। उसकी नाराज़गी आज भी है।
आज भी, आज नहीं जिएंगे इतने रहेगी किसान की।
हम्म। और आप गए थे आंदोलन में?
गए थे,
हम्म। टिकरी बॉर्डर जाते थे?
बिल्कुल गए थे, ठीक है।
हम्म।
वहाँ देखा इतना बड़ा प्रदर्शन हमें कभी ज़िंदगी में देखा नहीं है जो कि किया गया किसान के साथ में, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो ये बड़ा प्रदर्शन किया है ना बीजेपी ने, ये कभी नहीं देख पाएंगे किसान, तो देख ही नहीं पाएंगे, ठीक है।
हम्म।
यदि किसान है तो इसके साथ जुड़ ही नहीं का, क्लियर है ये।
हम्म। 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 क्या आप उम्मीद क्या कर रहे हैं कि ये मतलब ये आपके गांव में ही है या पूरे हरियाणा में आप देख रहे हैं किसानों की नाराज़गी?
हम तो पूरा देश में ही देख रहे हैं किसान की नाराजगी, हरियाणा कोई देश की कोई वो बात नहीं है, मतलब हम तो हर, पूरा देश में ही देख रहे हैं, मतलब जो किसान है ना वो इसके साथ नहीं जुड़ेगा।
हम्म। मतलब पटकनी दे रहे हैं इस बार?
हम नहीं दे रहे हैं,
नहीं, आप दे रहे हैं उनको पटकनी?
पटक दे रहे हैं हम तो, बिल्कुल क्लियर साफ करें उसको, देखिए राजी नहीं है।
हाँ, पटक दे रहे हैं। हम्म। तो आपने देखा अभी हम सामण गांव में हैं, ये mahem विधानसभा में पड़ता है, रोहतक ज़िले में। अ, यहाँ पर हम इसलिए भी आए थे क्योंकि किसान आंदोलन के दौरान भी हम यहाँ आए थे और किसान आंदोलन के दौरान हमको यहाँ पर हमने देखा था कि यहाँ के पुरुष, यहाँ की महिलाएं भी बहुत भारी संख्या में किसान आंदोलन में इन लोगों ने हिस्सा लिया था और ये समझना चाह रहे थे कि क्या यहाँ के किसानों में आज भी वो नाराज़गी है। जैसे उन्होंने बोला कि ये सिर्फ इस चुनाव तक नाराज़गी नहीं है, बल्कि तेरह महीने जो किसानों को वहाँ झेलना पड़ा था दिल्ली की बॉर्डर पर, <clears throat> ये उसकी नाराज़गी शायद ताउम्र रहेगी। जैसे उन्होंने कहा, लोकतंत्र का मूल होता है, सरकारें आती हैं, सरकारें जाती हैं, लेकिन अगर लोकतंत्र के मूल के साथ कोई छेड़छाड़ करे तो सबसे शोषित, सबसे गरीब, सबसे पिछड़ा तबका कभी शायद आपको माफ़ नहीं करेगा। <clears throat> आप कानून लाएं, लेकिन अगर इतना बड़ा विरोध प्रदर्शन उसके ख़िलाफ़ हो, इतने हज़ारों लाखों लोग आपके देश की राजधानी तक आ जाएं और आप उनको तेरह महीने के लिए सड़कों पर रख दें, उनसे बात ना करें, उनकी बात सुनने के लिए राज़ी ना हो, तो कहीं ना कहीं उसका हश्र, कहीं ना कहीं उसका अंजाम आपको देखना पड़ेगा। पार्टियां आती जाती रहती हैं, लेकिन संविधान और लोकतंत्र के मूल को शायद छूना बहुत ही ख़तरनाक चीज़ है और उसी चीज़ का गुस्सा आज आपको यहाँ सामण गांव में नज़र आ रहा है। जुड़े रहें CCA के साथ। धन्यवाद।
ठीक है।